स्रीमान ओम बिर्ला जी, मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी, स्रीमान प्रहला जोसी जी, स्री हर्दिप पूरी जी, इस समिति के चेर्मेन स्रीमान स्रीयार पाटिल जी, साउसदगन, देवियों और सज्जनों, दिल्ली में जन प्रतिनीजियों के लिए आवास की इस नई सुविधा के लिए आप सब को बहुत-बहुत बढ़ाई, आज और भी एक सुवग सेयोग है, आज हमारे कर्तुरत्ववान मित भाशी, हमारे अध्यक्ष स्रीमान ओम बिरलाजी का जन्म दिवस भी है, ओम जी को बहुत-बहुत शुबकामना है, आप स्वस्त रहें, तिरगायू हो, और देश की ऐसे ही सेवा करते रहें, इस स्वर से पेरी यही प्रार्फना है, साथियों सांसदों के लिए पिछले साल सौर्थ एवन्यू के घर बनकर तयार हुए थे, और आज पीडी रोड पर वी यह तीन टावर आवंटन के लिए तयार है, मेरी कामना है कि गंगा, यमुना और सरस्वती, इन तीन टावरों का संगम, इसमें रहने वाले जन प्रतिनिद्यों को हमेशा त्वस्त रखे, तारियरत रखे, और संतोशी बनाएं, इन फ्लैट्च में हर वो सुविधा दी गई है, जो सांसदों को अपने दाईत्व के निर्वहन में मदद करेगी, सांसद भवन के नदिक होने की वज़ा से भी, इसमें रहने वाले सांसदों को बहुत आसानी होगी, साथियों, दिल्ली में सांसदों के लिए भवनों की दिक्कत पर्सों से रही है, और जैसे अभी बिर्ला जी बता रहे थे, लंबे अर्से तक सांसदों को होटल में रहना पड़ता है, इसके कारण आर्थिक बोज भी बहुत आता है, उनको भी अच्छा नहीं लगता है, लेकिन अब मजबूरन करना पड़ता था, लेकिन इस समस्या को दूर करने के लिए, कंभीरता से प्रयास, 2014 के बाद, पिशेस रुप से शुरू हुए, पसकों से चली आ रही समस्याएं, तालने से नहीं, उनका समाधान खोजने से समाप्त होती है, तिरफ सांसदों के निवास ही नहीं, बलकि यहाँ दिल्ली में ऐसे अनेकों प्रोजेक्ट्स थे, जो कई-कई बरसों से अधूरे थे, लटके पड़े, कई इमारतों का निर्मान, इस सरकार के दोरानी शुरू हुआ, और तए समय में, और तए समय से पहले समाप्त भी हुआ, जब अटली वह रिवाजपाई जी की सरकार थी, तो अटली जी के समय जिस अम्बेड कर नेशनल मेमोरियल की चर्चा शुरू हुई थी, उसका निर्मान, इतने साल लग गए, इस सरकार बनने के बाद ही, इसका काम हुआ, 23 वर्सों के लंबे इंतजार के बाद, दॉक्टर अम्बेड कर इंटरनेस्टरल सेंटर का निर्मान किसी सरकार में हुआ, Central Information Commission की नई बिल्डिंग का निर्मान किसी सरकार में हुआ, देश में बसकों से पौर मेमोरियल की बात हो रही थी, हमारे देश के वीर जबान, लंबे अर्से से इसकी आशा कर रहे थे, मांग कर रहे थे, देश के वीर सहुईदों के स्मूर्ती में, इंडिया गेट के पास और मेमोरियल का निर्मान भी, उसे करने का भी सवभाग्य हमारी सरकार को देए, हमारे देश में हजारों पुलिस कर्भियों ने कानून व्यवस्ता बनाए रखने के लिए, अपना जीवन दिया है, हजारों पुलिस के जवान शहीद हुए हैं, उनकी याद में भी, नेशनल पुलिस मेमोरियल का अंदिर्मान भी, इसी सरकार कर्भिक के द्वारा हुआ, आज, सांसोतों के लिए, नए आवासों का लोकारपन, ये लोकारपन भी, इसी स्रंखला में, एक जरूरी और एहम कदम है, मुझे खुशी हैं कि हमारे सांसदों का एक लंबा इंतजार अब खत्म हो रहा है, इन फ्लैट्स के निर्मान में परियावरण का ध्यान रखा है, एनर्जी कर्जेर्वशन के उपाए हो, तोलर प्लांट हो, सीवेज ट्रिट्मेंट प्लांट हो, ग्रीन बिल्लिंग के ये कंसेप्ट इन भवनों को और आधुरिक बनाते हैं, साथ क्यों, मैं लोगसभा द्यक्जी, लोगसभा सचीवाल है, और इसके निर्मान से जुड़े अर्बन डेवलोप्टमेंट मिनिस्ट्री हो, अन्य विभाग हो, सब को पधाई देता हूँ कि उन्होंने इतने कम समय में इस बढ़िया सुविदा का निर्मान करवाया, और हम सब बली भाती जानते हैं, हमारे लोगसभा द्यक्जी, वैसे भी कॉलिटी में भी और बचचत में भी विश्वास रखते हैं, सदन के भीतर पे ये सुनिश्चित करते हैं, कि समय की भी बचचत हो, और डिबेट की भी क्वालिटी हो, और इसके निर्मान में भी उन बातों को भली भाती सफलता पुर्वक पार किया गया है, हम सब को याद है, अभी हमने मौनसुन सत्र में भी अद्देगजी की सकार्य सैली की जलक देखी है, कोर्णा काल में अनेक प्रकार की सावधानियां के बीच, नई व्यवस्ताओं के साथ साउंसत का सत्र चला, पक्ष और विपक्ष के सभी साथियों ने एक एक पल का सदुप्योग किया, दोनों सदनों द्वारा पारी बारी से काम करना हो, क्या फिर शनिवार और रविवार को भी कारवाई करना, हर किसी ने सयोग किया, सभी दलों ने सयोग किया, तात्यों हमारी संसत की ये जो उर्जा बड़ी है इसके पीछे एक और बड़ा कारण है इसकी भी शुरुवात एक तरह से 2014 से शुरू हुई है तब देश एक नई दिशा की तरफ बढ़ना चाहता था बढ़लाव चाहता था और इसलिए उस समय देश की संसत में 300 से ज़्यादा MPs फर्स टाइम चुन कर पहुँचे थे और मैं भी पहली बार आने वालों में से एक था इस सत्तरवी लोकसभा में भी 260 साउसद ऐसे हैं जो पहली बार चुन कर पहुँचे यानि कि इस बार 400 से ज़्यादा साउसद ऐसे हैं जो या तो पहली बार चुन कर के आये हैं या फिर दूसरी बार साउसद पहुचे इतना ही नहीं सत्तरवी लोकसभा के नाम सबसे ज़्यादा महिला साउसदों को चुन कर भेजने का रेकॉर्ड भी दर्ज है तेश की युवा सोच ये नया मिजाज साउसद की साउरचना भेवी दिखाई देता यही कारण है कि आज देश की कार्य प्रणाली में गवन्नेंस में एक नई सोच और नया तौर तरीका दिखाई दे रहा है यही कारण है कि देश की साउसद आज एक नए भारत के लिए कदम बढ़ा रही हैं पहुत तेजी के साथ फैसले ले रही है पिछली सोलवी लोगसभा ने पहले की तुल्ना में पंदरा प्रतिशत जादा बिल्स पास की सत्तरवी लोगसभा के पहले सत्तर में ताएस समय से एक सो पैंतीस प्रतिशत काम हुआ राज सभा ने भी शत्त प्रतिशत काम है यह परफॉर्मंस पिछले दो दसकों में सबसे जादा है पिछली सर्दियों में भी लोगसभा की प्रोड़क्टिविटी एक सो दस प्रतिशत से जादा रही है तात्यों समसद ही इस प्रोड़क्टिविटी में आप सभी समसद रहे प्रोड़क्स और प्रोसेस दोनों का ही ध्यान रखा है हमारी लोगसभा और राजसभा दोनों के ही साउसदों ने इस दिशा में एक नई उचाई हासिल की और निश्चित तोर पर इसमें उन साउसदों का भी योगदान है जो अब सदन का हिस्सा नहीं है आप देखिए हमने कितना कुछ हासिल किया है साथ मिलकर कितना कुछ नया किया है स्रिब बीते एक डेड़ वर्सों की बात करे तो देश ने किसानों को पिचोलियों के चंगूल से आजहात कराने का काम किया देश ने एक्टिहासिक लेबर रिफार्म्स किये हैं कामगारों के हीतों को सुरक्षित किया है देश ने जम्मू कश्मीर के लोगों को भी विकास की मुक्षधारा और अनेक कानूनों से जोडने का काम किया पहली बार जम्मू कश्मीर में अब करप्सन के खिलाब काम हो सके ऐसे कानून बन पाए देशन ने महिलाओं को तीन तलाग जैसी सामाजिक कुरुतियों से भी आज़ा दिदी इससे और पहले की बाते करें तो मासुम बच्चियों से बलातकार करने मालों के लिए पुरुत्यु दंड का प्रावधान भी इसी दोरान किया आधुनिक अर्थिबवस्था के लिए GST, Insolvency और Bankruptcy कोर्ट जैसे कितने ही बड़े बड़े नेड़े हुए इसी तरह भारत की जो सम्वेदन सिल पहचान रही है उस commitment को पुरा करते हुए हम सबने मिलकर दागरिता सौंसोधन कानून भी पास किया हमारी ये काम ये सभलताएं अगर हमारे प्रोडक्स है तो इने करने के प्रोसेस भी उतने ही शांदार रहें संबापह पहुँच से लोगों ने ज्यान नहीं दिया होगा तेकिन तोलवी लोगसभा में साथ प्रतिशत बिल ऐसे रहे हैं इने पास करने के लिए अवसतन दो से तीन गंटे तक की डिबेट हुई हमने पिछली लोगसभा से ज्यादा बिल पास किये लेकिन फिर भी हमने पहले से ज्यादा डिबेट की है यह दिखाता है कि हमने प्रोडक्ट पर भी फोकस किया है और प्रोसेस को भी निखा रहा है और यह सब आप सभी मानलिय साउसद गरने किया है आपकी वज़े से हुआ है मैं इसके लिए आप सभी साउसदों को सारवजनी गुरुप से धन्यवाद देता हूँ बधाई देता हूँ साथियों सामान्य तोर पे यह कहा जाता है कि युवाओं के लिए तोला, सत्रा, अठारा साल की उम्र जब वो टैंज, ट्वैल्ज में होते हैं बहुत महत्वपुण होती है सोला, सत्रा, अठारा की यह उम्र किसी युवाओं लोकतंत्र के लिए भी उतनी ही महत्वपुण है आप देखिए, अभी दोहजार उन्नीस के चुनाव के साथ ही हमने सोलावी लोकसभा का कारकाल पूरा किया है यह समय देश की प्रगति के लिए, देश के विकास के लिए बहुत ही ऐत्यहासिक रहा है तो हजार उन्नीस के बाद से सत्तरवी लोकसभा का कारकाल शुरू हुआ है इस दोरान भी देश ने जैसे निर्णे लिये हैं, जो कदम उठाए हैं उनसे यह लोकसभा अभी ही इत्यास में दर्ज हो गई अब इसके बाद अठारवी लोकसभा होगी मुझे विश्वास है, अगली लोकसभा भी देश को नए दसक में आगे ले जाने के लिए बहुत महत्वपुन भूमी का निभ्याएगी और इसलिए पर ये सोला, सत्रा, अठारगा का महत्वप आपके सामने विशेश रुप से प्रस्तूत किया देश के सामने कितना कुछ है तो हमें इस दोरान हासिल करना है चाहे आत्म निर्भर भारत अभ्यान हो अर्थ व्यवस्ता से जुड़े लक्ष हो या ऐसे ही कितने और संकल्प कि सब हमें इसी दोरान ही सिद्ध कर रहे और इसलिए तोलवी, सत्रवी, अठारवी लोकसभा का ये कालखन हमारी युवा देश के लिए बहुत एहम है देश के लिए इस इतने महत्वपून समय का हम सब को हिस्सा बनने का सवभागे प्राप्त हुआ है और इसलिए हम सब की जिम्मेदारी है कि जब इतिहास में लोकसभा के अलग-अलग कारकालों का अध्यन किया जाए तो ये कारकाल देश की प्रगति के प्रणिम अध्याय के तौर पर याद किया है साथियों हमारी यहां कहा गया है क्रियाहा सिद्धी ही सत्वे भवती महताम सत्वे भवती महताम नोपकरणे अर्थात कर्म के सिद्धी हमारे सत्य संकल्प पर हमारी नियत से ही होती है आज हमारे पास साधन भी है और द्रड संकल्प भी है हम अपने संकल्पों के लिए जितना अधिक परिश्रम करेंगे सिद्धी उतिनी ही जल्दी और बड़ी होगी खुझे विश्वास है कि हम सम मिल कर 130 करोर देश्वास्यों के सपनों को जरूर पुरा करेंगे आत्म निर्भर भारत के लक्ष को पूरा करेंगे इनी शुप कामनाओं के साथ एक बार फिर आप सभी को बहुत बहुत बढ़ाई बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद प्रिधान मंत्री जी हम सभी का मारत